हाय गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैंने आपके लिए इक्यावन क्वेश्चन लेकर आया हूं जो UPP आगामी एग्जाम आपके होने वाले हैं, जिसमें छियालीस से सैंतालीस हज़ार वैकेंसी है वहां से, और जो कुछ कुछ क्वेश्चन जो अट्ठारह और उन्नीस में आपके बने हुए थे, दो हज़ार अट्ठारह और उन्नीस में जो क्वेश्चन बने हुए थे वहाँ से कुछ रिलेट करके हम क्वेश्चन लेकर के आए हैं कि जो आपके आगामी जो UPP या सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इस VIDEO को अंत तक जरूर बने रहिएगा। यहाँ से अगर जो आप तैयारी करते हैं तो इसमें से बताइए इक्यावन क्वेश्चन में से आप कितना करके बताते हैं। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को किसके द्वारा निरस्त किया गया था? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा। और कब वो ईयर क्या था? अठारह सौ बयासी में। लॉर्ड लिटन के द्वारा किस वर्ष वर्नाक्यूलर प्रेस अधिनियम को पारित किया गया था? तो 14 मार्च 1878 को पारित किया गया था। भारत में पहली ब्रिटिश फैक्ट्री कहाँ शुरू की गई थी? तो सूरत में, यानी गुजरात में शुरू की गई थी। चौथा क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस दिन को पूर्ण स्वराज मनाया? तो 26 जनवरी 1930 को। रविंद्रनाथ टैगोर ने किसके विरोध में ब्रिटिश नाइटहुड को त्याग दिया था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड को। और आपको बताना कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। सिक्स वाला क्वेश्चन, मोहम्मद अली और शौकत अली ने किस आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किया था। सातवां क्वेश्चन देखते हैं। खिलाफत आंदोलन का असहयोग आंदोलन में विलय कब हुआ? तो 1920 में हुआ। आठवां क्वेश्चन, बक्सर की लड़ाई कब लड़ी गई? तो सत्रह सौ चौंसठ में लड़ी गई। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसके द्वारा पारित किया गया? तो लॉर्ड कर्जन के द्वारा। कब किया गया? 1904 में। दसवां क्वेश्चन देखते हैं। बारडोली में किसान आंदोलन किस वर्ष हुआ था? तो 1928 में हुआ था और सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा इसका अध्यक्षता किया गया था। सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त लागू होने पर बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस था। कई बार प्रश्न बना हुआ है। दिल्ली पहली बार किसके अधीन एक राज्य की राजधानी बनी थी? तो तोमर राजपूत के अधीन। तेरहवां क्वेश्चन देखते हैं। अजमेर का चौहान किसे कहा जाता है? तो पृथ्वीराज चौहान को कहा जाता है। खिलजी वंश के संस्थापक कौन थे? तो जलालुद्दीन खिलजी थे। मोहम्मद गौरी का गुलाम कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था। I hope ये VIDEO आपको अच्छा लग रहा होगा। देखते हैं सोलहवां क्वेश्चन। सोलहवीं शताब्दी के आरंभ में सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? तो गुरु नानक देव ने की थी। लंगर की प्रथा किसने शुरू की थी? तो गुरु अंगद जी ने किया था। स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने शुरू करवाया? तो गुरु रामदास ने करवाया था। उन्नीसवां क्वेश्चन देखते हैं। कोमल दिल वाले गुरु के रूप में किसे जाना जाता है? तो गुरु हरराय को।
महेंद्र सूरी किसके दरबार में खगोल शास्त्री थे? तो फिरोज शाह तुगलक के दरबार में। रेहला कई बार प्रश्न बना हुआ है एग्जामों में, हर एक एग्जाम में किसके द्वारा लिखी गई एक प्रसिद्ध पुस्तक है? तो इब्न बतूता के द्वारा। और आपको बताना कि इब्न बतूता कहाँ का रहने वाला था। बाईसवां क्वेश्चन देखते हैं, प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? कई बार प्रश्न बना हुआ है, तो चार फरवरी को मनाया जाता है। बुकर प्राइज जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? कई बार प्रश्न बना हुआ तो अरुंधति राय थी। और कब जीता था? उन्नीस सौ संतानवे में। चौबीसवां क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ चौवन में। पच्चीसवां क्वेश्चन देखते हैं, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार पाने वाली पहली विजेता कौन थी? तो देविका रानी थी। सिनेमा जगत में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। और इसकी शुरुआत कब होती है? उन्नीस सौ उनहत्तर में होती है। प्राचीन संस्कृत व्याकरण पुस्तक अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? तो पाणिनि है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखते हैं, भारत और पाकिस्तान को अलग करने वाली रेखा रेडक्लिफ रेखा है। भारत और पाकिस्तान के बीच कितनी ट्रांस ट्रेनें चलती हैं? तो दो। उनका नाम क्या है? समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस चलती हैं। पाकिस्तान का नाम सबसे पहले किसके द्वारा गढ़ा गया था? तो चौधरी रहमत अली के द्वारा। कब? उन्नीस सौ तैंतीस में। इकतीसवां क्वेश्चन देखते हैं, पाकिस्तान के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा साझा करते हैं? तो चार। उन चारों का नाम पंजाब है, राजस्थान है, गुजरात है, जम्मू और कश्मीर है। अब जम्मू कश्मीर यूटी बन चुका है। जलियांवाला बाग के उपरांत किस कमीशन का स्थापना किया गया था? तो हंटर कमीशन का चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस में। भारत की सबसे पुरानी नदी कौन सी है? तो वह गोदावरी नदी है। चौंतीसवां क्वेश्चन देखते हैं, नासिक किस नदी के किनारे बसा हुआ है? एक शहर है, तो गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ है। दक्षिण भारत की गंगा के रूप में किसे जाना जाता है? तो गोदावरी नदी को जाना जाता है। कई बार प्रश्न बना हुआ है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो वुलर झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सैंतीस वाला क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो चिल्का झील जो उड़ीसा राज्य में है। भारत की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो मानसबल झील जो जम्मू एंड कश्मीर में है। भारत की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो पुकोडो झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चालीसवां क्वेश्चन, प्रस्तावना किस देश के संविधान से लिया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। राष्ट्रपति का चुनाव किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है। शिक्षा का अधिकार भारत की संसद द्वारा किस वर्ष लागू की गई किया गया था? तो दो हज़ार नौ में किया गया था।
तिरालीसवां क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के किस भाग में नागरिकता का वर्णन है? तो भाग दो में कई बार प्रश्न बने हुए हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जयपुर शहर की स्थापना किसने किया था? तो महाराजा सवाई जय सिंह ने किया था। महाराजा जय सवाई महाराजा सवाई जय सिंह को सवाई की उपाधि किसने दी थी? तो मुगल सम्राट औरंगजेब ने दिया था। छियालीसवां क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस राज्य में कर्क रेखा सबसे लंबी है? तो मध्य प्रदेश में है। भारत के किस राज्य में कर्क रेखा सबसे छोटी है? तो राजस्थान हो जाएगा। भारत की संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उनचासवां क्वेश्चन है, संविधान सभा में अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष कौन थे? कई बार प्रश्न बना हुआ है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। विश्व की पहली रेलगाड़ी कब और किस देश में चली थी? तो 1825 में। कहाँ चली थी? ब्रिटेन में चली थी। दुनिया का सबसे बड़ा रेल मार्ग किस देश का है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका का है। एक इक्यावन क्वेश्चन में से आपने कितना आप करके दिखाए हैं, इस कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही कंटेंट मैं आप, आपके लिए अवेलेबल करता रहूँगा ये सभी एग्जाम के लिए, लेकिन स्पेशली आपके UPP के लिए है। तो ऐसे कंटेंट आपको मिलते रहेंगे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।